गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज आपका तीसरा पाठ संधि, व्यंजन संधि चल रहा है। इसके कुछ नियम बता चुके हैं और कुछ बताने बाकी है। अब देखो इसमें स का स हो जाना, ई का स होना, ई जमा स करेंगे तो इसमें षटकोण वाला स हो जाएगा। जैसे वी जमा सम तो ये बनेगा विषम। ऐसे ही वी जमा साध तो ये बनेगा विषाद। अब है उ का स होना, उ जमा स करेंगे तो इसका भी षटकोण वाला स हो जाएगा। जैसे सु जमा सुप्ति तो ये बनेगा सुसुप्ति, सु जमा समा तो ये बनेगा सुषमा। अब है र के संबंध में नियम। हर्ष स्वर चार होते हैं, ए ई उ री। के बाद आने वाले र के सामने र हो तो हर्ष स्वर दीर्घ हो जाता है और र का लोप हो जाता है। जैसे निर्जमा रज तो ये बनेगा नीरज। ऐसे ही निर्जमा रस तो ये बनेगा नीरस। ऐसे ही निर्जमा रोग तो ये बनेगा निरोग। अब है न का ण हो जाना, परि जमा नाम तो इस न का ण हो जाएगा, परि जमा नाम तो ये बनेगा परिणाम। ऐसे ही भूस जमा अन्न तो ये बनेगा भूषण। अब ये थे आपके व्यंजन संधि के नियम। अब है आपकी तीसरी संधि विसर्ग संधि। विसर्ग संधि किसे कहते हैं? विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन आ जाने पर जो परिवर्तन आ जाता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। जैसे मनः जमा विज्ञान तो ये बनेगा मनोविज्ञान, विसर्ग का ओ हो जाएगा। अब है विसर्ग संधि के प्रमुख नियम इस प्रकार है। विसर्ग का ओ हो जाना, यशः जमा गान तो ये बनेगा यशोगान, मनः जमा रथ तो ये बनेगा मनोरथ, मनः जमा जय तो ये बनेगा मनोज। ऐसे ही वह जमा वृद्ध तो ये बनेगा वयोवृद्ध। अब है विसर्ग का र होना, नी जमा भय तो ये बनेगा निर्भय, पुनः जमा जन्म तो ये बनेगा पुनर्जन्म। ऐसे ही नी जमा मल तो ये बनेगा निर्मल, दू जमा आशा तो ये बनेगा दुराशा। अब है विसर्ग का स होना, नी जमा चल तो ये बनेगा निश्चल, नी जमा चय तो ये बनेगा निश्चय, दू जमा शासन दुशासन, दू जमा चक्र दुष्चक्र। अब है विसर्ग का स होना, दू जमा करे तो ये बनेगा दुष्कर। नी जमा पाप, ये बनेगा निष्पाप। ऐसे ही धनु जमा टंकार तो ये बनेगा धनुष टंकार। नी जमा कलंक तो बनेगा निष्कलंक। अब है विसर्ग का स होना। नी जमा संतान निसंतान, नी जमा तेज निस्तेज, नमः जमा ते नमस्ते। अब है विसर्ग का लोप होना। नी जमा रोग तो ये बनेगा निरोग, नी जमा रस तो ये बनेगा नीरस, वक्षय जमा स्थल तो वक्षस्थल। अब है विसर्ग में परिवर्तन न होना। अंतः जमाकरण तो इसमें विसर्ग में कोई परिवर्तन नहीं होगा, जैसे अंतःकरण। प्रातः जमा काल प्रातः काल, अधः जमा पतन अधः पतन, पय जमा पान पय पान। अब है हिंदी संधि के कुछ नियम विकसित हो गए हैं, जैसे ह्रस्वीकरण। आम जमा चूर तो ये बनेगा अमचूर, हाथ जमा कड़ी हथकड़ी, लड़का जमा पन लड़कपन, कान जमा कटा कनकटा, अर्थात ह्रस्वीकरण होना। अब है लोप। हिंदी संधि में कभी कभी किसी वर्ण का लोप भी हो जाता है, जैसे पानी घाट तो ये बनेगा पनघट, घोड़ा दौड़ तो ये बनेगा घुड़दौड़। अब देखो आगे आओ दोहराई। दो वर्णों के मेल से जो विकार या परिवर्तन होता है उसे संधि कहते हैं। संधि के तीन प्रमुख भेद हैं, कौन कौन से हैं? स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। अब है स्वर संधि पांच प्रकार की होती है, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि और पांचवी आपकी अयादि संधि। धन्यवाद।